हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का NCERT ZONE में। देखो, रिजल्ट एक बहुत बड़ा हार्ट ब्रेक था बहुत लोगों के लिए जो ऑलमोस्ट 110, 110 या 17 या 110, 11, 12 या इवन 105 से भी जो ऊपर थे उनके लिए बहुत बड़ा हार्ट ब्रेक साबित हुआ, ये तो आप सबको पता है। लेकिन हमें थोड़ी रियलिटी को समझनी होगी कि अब उसी को पकड़ के रखने से कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है, उसको पकड़ के रखने से फ़ायदा नहीं है। तो हमें किस पे फोकस करना होगा, आने वाले एग्ज़ाम पे, क्योंकि उस पे जितना दिन हम सोचेंगे उसके बारे में उतना दिन कुछ, कुछ लोग होंगे जो सोच नहीं रहे होंगे। और ये तो आपको पता है कि इस बार सीट भी कम है, अभी तक तो सिर्फ 281 सीट है, लेकिन ऑब्वियसली बढ़ते हैं सीट, जब तक प्रीलिम्स का एग्ज़ाम नहीं हो जाए तब तक सीट तो बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे, मतलब बहुत ज़्यादा हाई चांसेस होते हैं बढ़ने के, अधिकतर साल बढ़ते हैं, कुछ ना कुछ तो बढ़ते ही बढ़ते हैं। लेकिन फिर भी इतना ना बढ़ के हो जाएगा कि 67 की तरह 800 के अप्रॉक्स हो जाएगा, और उतना ल्यूक्रेटिव पोस्ट भी नहीं है। लेकिन देखो अभी तो क्या इम्पोर्टेंट है कि अभी तो पोस्ट वगैरह बाद में देखना, अभी तो इम्पोर्टेंट है कि यार एग्ज़ाम हो जाए, क्लियर हो जाए, प्रीलिम्स हो जाए, MAINS हो जाए, इंटरव्यू हो जाए, तो आप पोस्ट को पोस्ट अच्छा करने के लिए फिर आगे भी एग्ज़ाम दे सकते हो, सिक्सटी नाइन्थ भी दे सकते हो, लेकिन एटलीस्ट पोस्ट तो हो जाए। तो इसीलिए अभी आपको फोकस करना है अगले आने वाले एग्ज़ाम में, इतना बाद भी एग्ज़ाम नहीं है। और जो लोग, जो लोग मैं एक रियलिटी बता दूं, जो लोग 100 से नीचे हैं उनको बहुत ज़्यादा टफ फाइट, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी, मैं बहुत ही ज़्यादा। जो लोग 110 के आसपास है उनको भी बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है, ठीक है, उनको भी बहुत ज़्यादा मेहनत करने की पड़ेगी। ऐसा नहीं कि जिनका एक नंबर से छूट के आगे थोड़ा कम मेहनत करेंगे, हो सकता है आगे नंबर अगर मेहनत करना छोड़ दो तो नंबर डिक्रीज भी हो सकता है। जैसे कि इस बार भी आपको पता है कि मेजॉरिटी जो छात्र है वो 113 से 115 के बीच नंबर लाने वाले हैं, 113, तो जो उससे ऊपर ज़्यादा नंबर नहीं आया, मतलब कुछ लोगों का आया है, ऐसा बताया जा रहा है कि लगभग 60 टू 70% छात्र उसी रेंज में हैं। तो हमें भी अब क्या करना है, मेहनत करना है और अपना रेंज को उठा के ले जाना है ऊपर। एक चीज़ और बता दूं कि बार-बार एक चीज़ बोला जाता है कि process is more important than result, तो प्रोसेस पे फोकस करना है। अभी अगर रुक गए, अभी अगर मान लो हमने छोड़ दिया कि नहीं यार नहीं करेंगे, तो देखो दो महीने में, अगले दो महीने में कोई कुछ हो तो जाना नहीं है, मान लेते हैं अभी दो महीने है तो हमें दो महीने कुछ ना कुछ तो करने ही होंगे, तो दो महीने मेहनत ही करना है ना, मेहनत ही करते हैं ताकि अच्छा रिजल्ट आ जाए। और जब ऐसा तो नहीं है कि अगले एक साल बाद एग्ज़ाम है तो हम लोग छः महीने थोड़ा रिलैक्स बैठ जाएंगे, छः महीने कुछ और करेंगे, फिर छः महीने तैयारी करेंगे, ऐसा तो है नहीं। मात्र दो महीने बाद एग्ज़ाम है तो दो महीने तो तक हमें क्या करना है, अच्छे से करने हैं, ताकि आप खुद सोचो उन लोगों से फ़ाइट करना है अगली बार, क्योंकि अगली बार भी वो बच्चे देंगे जो इस बार ये टॉप जिनके 120, 25, 27 हैं वो भी देंगे। तो आपको खुद सोच के चलना है कि आपको उन बच्चों से टक्कर लेना है जो ऑलरेडी क्लियर कर चुके हैं, ऑलरेडी MAINS दे चुके हैं, ऑलरेडी इंटरव्यू दे चुके हैं। इस बार ये रिजल्ट 67 वाला इतना अनप्रेडिक्टेबल था, बहुत ऐसे लोग थे जो इंटरव्यू तक दे, देते, देते रहे हैं, दो तीन बार ही MAINS देते रहेंगे, उनका नहीं क्लियर हुआ है। मतलब ये काफ़ी ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल रिजल्ट था, मतलब कोई प्रेडिक्ट ही नहीं कर रहा था। जो लोग बहुत ज़्यादा कट ऑफ बता रहे थे वो 108 तक जाके अटक जा रहे थे, क्योंकि सब पीछे के ही साल के हिसाब से बता रहे थे। तो मेहनत तो करना पड़ेगा, छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो एक बारी बोला जाता है कि प्रोसेस इज मोर इन, तो प्रोसेस पे हमें फोकस करना है, एक एक सब्जेक्ट पे फोकस करना है। जैसे मैं आपको बार बार एक चीज़ बताता हूँ कि पहले एक कोई टॉपिक उठाओ, जैसे मान लो पहले से अभी हम क्या करते हैं, पहले crown पे फोकस करते हैं, crown को कंप्लीट कर लेते हैं। फिर जैसे मैं बार बार बताता हूँ कि एक चीज़ देखो, crown पे फोकस कर लो, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाओ। मान लो crown से कोई टॉपिक कर लिया मॉडर्न हिस्ट्री, फिर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, क्वेश्चन उठाओ, फिर देखो मॉडर्न हिस्ट्री का कोई टॉपिक अगर crown से नहीं हो रहा, फिर देखो किस टॉपिक के नहीं हो रहा, तो हमें लगा यार महात्मा गांधी वाला जो टॉपिक है ना उससे नहीं हो रहा, तो उस टॉपिक के लिए फिर कहाँ जाओ, हमारे पास एक और भी किताब है स्पेक्ट्रम जाओ। लेकिन डायरेक्टली पहले स्पेक्ट्रम पे जाना सही नहीं है, क्योंकि पहले हम देख लेते हैं अगर इससे ही हो जा रहा है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमारा 95% इसी से हो जा रहा है, तो हमें जाने की ज़रूरत नहीं है। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ स्पेक्ट्रम का कुछ टॉपिक पढ़ना ज़रूरी है, पहले फोकस करना है एक बेसिक बुक पे। या मान लो हमारा crown से कवर हो जा रहा है और crown से 10-20% एक्स्ट्रा दिया हुआ है किसके थ्योरी पोर्शन में, Ghatna Chakra के थ्योरी पोर्शन में। अगर इन दोनों से हम कवर कर लेंगे, इन दोनों से कवर कर लेंगे तो स्पेक्ट्रम का कुछ चैप्टर बच जाएगा। तो हमें ऐसे फोकस करना है, पहले crown, crown को देख लिया, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाया, ठीक है हो गया, फिर Ghatna Chakra का उठाया, Ghatna Chakra का पहले थ्योरी को एक बार नज़र दौड़ा लिया, कुछ नया नया चीज़ एक दो पॉइंट नया मिलता है उसको कर दिया। और इस बार एक क्वेश्चन थोड़ा आपको पता है निगेटिव मार्किंग आने वाली है, और मुझे लगता है कि वो जो थर्ड ऑप्शन है ना निगेटिव मार्किंग, जिसमें सारे क्वेश्चन में निगेटिव मार्किंग आए, उस पर ज़्यादा बच्चे प्रेफर करें, क्योंकि हमसे अब पूछा जा, जा रहा है तो अब पूछा जाएगा फॉर्म के समय भी, तो मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा उस पर लोग फोकस कर रहे हैं, मतलब आ, मुझे जैसा लगता है कि वो ज़्यादा होने के चांसेस है, जैसे सबको वही पसंद होगा, क्योंकि जब 50 क्वेश्चन में लगाने वाली बात है तो फिर टफनेस डिसाइड करना कौन सा स्टार क्वेश्चन है कौन सा नॉन स्टार क्वेश्चन, ये काफ़ी टफ हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से तो हर क्वेश्चन में निगेटिव मार्किंग देना ज़्यादा ज़रूरी है। और क्योंकि हम बीपीएससी आज तक निगेटिव मार्किंग नहीं हुआ था, तो आप यूपीपीसीएस या यूपीएससी के जो हल्के वाले क्वेश्चन होते हैं ना उस पर ट्राई कर सकते हो कि आपके निगेटिव मार्किंग में कितना हाथ टाइट तो नहीं है कि बहुत आप जल्द ज़्यादा गलती तो नहीं कर देते हो। तो यूपीपीसीएस के क्वेश्चन आपको Ghatna Chakra में मिल जाएंगे, तो Ghatna Chakra में और भी एग्जाम के क्वेश्चन मिल जाते हैं। तो पहले कोई टॉपिक उठाओ, crown से करो, Ghatna Chakra का थ्योरी में बस एक नज़र दौड़ा लो, नहीं तो क्वेश्चन उसका पढ़ो। और क्वेश्चन को एक बारी जो रिपीटेड होते हैं ना उसको काट दो वहीं पे, क्योंकि दोबारा अगर रिवाइज करने जाओ ना तो पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ो। और क्वेश्चन के डिस्क्रिप्शन में अगर कोई चीज़ नया आपको लिखता है तो वहीं पे आपको हाईलाइट कर दो या टिक लगा दो कि अगले बार रिवाइज करने जाओ तो थ्योरी पढ़ो, और क्वेश्चन को किसी किसी क्वेश्चन का डिस्क्रिप्शन में कोई नया चीज़ हो वो पढ़ो। तो पूरा हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी, ऐसे देखना है हमें। उसके बाद बाकी कुछ सब्जेक्ट को मुझे लगता है थोड़ा सा आपको ज़्यादा कॉन्सेप्ट पे फोकस करना चाहिए, लाइक science. मुझे लगता है science में NCERT 9th और 10th की ज़रूरी है, science में सिर्फ, science में और किसी सब्जेक्ट में ज़रूरी नहीं। और एक चीज़ और मैं साथ साथ बता देना चाहता हूँ कि 115 या 113 ये आसान काम नहीं है, इसीलिए अब जो चार सब्जेक्ट पे जो फोकस है ना उसको चार ही सब्जेक्ट नहीं बाकी सब्जेक्ट पे भी उतना ही फोकस करना। इवन मैथ्स बहुत लोग छोड़ देते हैं, नहीं मैथ्स लोग 10-10 करते हैं, तो 10 आप बाकी सब्जेक्ट में 10 नंबर का लीड लेना टफ होता है, लेकिन मैथ्स में जो 10 नंबर का लीड होगा वो थोड़ा आगे हो ही गया ना पहले से, तो इस बात को भी हमें फोकस करना है। तो क्लियर है ना इतना? तो हमें छोड़ना नहीं है मैदान, बिल्कुल नहीं छोड़ना है। और क्यों छोड़े भाई, मतलब इतना आगे आके थोड़ी छोड़ा जाता है, तो इसीलिए आप लोगों को फोकस करना है। और आ, कैसे क्या मेरे लिए काम करता है वो मैं बताता हूँ, और क्या बहुत सारे टॉपर्स लोगों के लिए, लिए भी काम करता है कि वो पहले एक सोर्स पे फोकस करते हैं, किसी टॉपिक में लगता है कि वो इंक्लूसिव नहीं हो पा रहा है तो उस टॉपिक को किसी और से कवर करते हैं। और current affairs तो हम लोग स्पीडी डिस्कस कर ही रहे थे, हम लोग एडुटेरिया जैसे ही आ रहा है तो स्पीडी और एडुटेरिया दोनों कवर करेंगे। इसके अलावा मैं एक चीज़ और करूँगा, विजन के मंथली मैगजीन का वो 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 मैं इकट्ठा कर लूँगा, जैसे 3-4 पेज में आ जाएंगे एक मंथ का, जो बीपीएससी के लिए ज़रूरी है, बीपी बीपीएससी के current affairs के लिए ज़रूरी है, पीटी के लिए ज़रूरी है, वो हम इकट्ठा कर लेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। और ये सब तैयारी अगर हमारे साथ आप करना चाहते हो तो इस नंबर पर मैसेज कर दो, बाकी आप खुद से कर सकते हो, बहुत अच्छे से कर सकते हो, ठीक है। 485। अभी ऑफलाइन कोचिंग जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतना टाइम नहीं है, अभी 2 महीने में क्या ऑफलाइन को क्या आपको करा देंगे, इसलिए आप जो कम टाइम में कराता है, जैसे मैंने पूरे crown को पचास साठ घंटे में कराया है, तो आप आराम से कर सकते हो। आ, बुक से बुक से अगर आपको बहुत ज़्यादा बोरिंग लगती है तो वीडियो के फॉर्म में कर सकते हो। मैंने एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बनाया, पिक्चर के माध्यम से बनाया, बायोलॉजी फिजिक्स को काफ़ी अच्छे से बताया है ताकि आपको पिक्चर का ज़्यादा फील आए, ताकि दिमाग में छप जाए। ये इंपॉर्टेंट है ना, दिमाग में कितना ज़्यादा छपता है वो इम्पोर्टेंट है। उसके अलावा Ghatna Chakra के से मैं प्रैक्टिस करवाता हूँ। NCERT भी कुछ NCERT जो मुझे लगता है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो डाल रहे हैं। बिहार स्पेशल में भी हम लोग एक्स्ट्रा एफर्ट डाल रहे हैं। तो मेहनत सही डायरेक्शन में कर रहे हैं, आराम से होगा। तो आप भी करते रहिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thank you so much.